दोस्तों, फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि वो दिन है जब मां पार्वती और भगवान शिव का विवाह हुआ था। इसे महाशिवरात्रि के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि इस रात में शिव जी और माता पार्वती एक साथ भ्रमण पर निकलते हैं। महाशिवरात्रि व्रत करने वाले पर इनकी विशेष कृपा होती है। इस दिन शिवलिंग में भोलेनाथ का वास होता है। जो लोग महाशिवरात्रि पर विधि विधान से महादेव की आराधना करते हैं, उनके दुख और तमाम कष्टों का नाश हो जाता है और मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस बार महाशिवरात्रि किस तारीख को है? 8 मार्च या 9 मार्च? शिव पूजा का सही मुहूर्त क्या है? आइए जानते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी शिव जी के सच्चे भक्त हैं और शिव जी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कमेंट में हर हर महादेव लिखकर वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। तो आइए मेरे साथियों, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष चतुर्दशी तिथि 8 मार्च 2024 को रात नौ बजकर सत्तावन मिनट से शुरू होकर 9 मार्च 2024 को शाम छह बजकर सत्रह मिनट तक रहेंगी। दोस्तों, शिव पुराण में कहा गया है कि फाल्गुन कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि की रात में भगवान शिव अग्रस्तंभ के रूप में ब्रह्मा जी और विष्णु जी के सामने प्रकट हुए थे। उस समय आकाशवाणी हुई थी कि इस स्थिति की रात में जागकर जो भक्त मेरे लिंग रूप का पूजन करेगा वह अक्षय पुण्य प्राप्त करेगा। ऐसे में महाशिवरात्रि व्रत और पूजन 8 मार्च 2024 को किया जाएगा। दोस्तों, महाशिवरात्रि पर सूर्योदय से व्रत की शुरुआत होती है और इसका समापन अगले दिन किया जाता है, क्योंकि इस दिन कई लोग रात्रि के चारों पहर में शिव जी का अभिषेक करते हैं। वहीं मान्यता अनुसार कुछ लोग सुबह शाम की पूजा के बाद व्रत पारण कर लेते हैं। 8 मार्च को महाशिवरात्रि वाले दिन शिव योग, सिद्ध योग और चतुर्ग्रही योग का संयोग हो रहा है। इस दिन कुंभ राशि पर शनि मूल त्रिकोण में बैठे हैं। इसके साथ सूर्य, चंद्रमा और शुक्र भी विराजमान है। इसके अलावा महाशिवरात्रि के दिन शुक्र प्रदोष व्रत भी है। ऐसे में यह अद्भुत संयोग विशेष फलदायी है। इस दिन भगवान शिव की पूजा से कई गुना फल मिलेगा। इस बार महाशिवरात्रि और शुक्र प्रदोष व्रत का संयोग एक साथ बन रहा है, इसलिए यह व्रत सौभाग्य और सुख समृद्धि प्रदान करने वाला होगा। इस व्रत को करने से जीवन में किसी प्रकार का कोई अभाव नहीं रहता है। इस दिन व्रत रखने से महाशिवरात्रि शुक्र प्रदोष व्रत का लाभ एक साथ प्राप्त होगा। ऐसा माना जाता है कि प्रदोष काल में शिवजी शिवलिंग में साक्षात प्रकट होते हैं, इसीलिए इस समय में शिव की पूजा करने से उत्तम फल मिलता है। वही शुक्ल प्रदोष व्रत करने से शत्रु का नाश होता है और महादेव की सदैव कृपा बनी रहती है। मेरे साथियों, इस वीडियो को आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।